What's up everyone, welcome back to the channel. तो गाइस आज हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट को एंडिंग की तरफ लेके चलेंगे। बस एक क्लास और लगेगा इसमें कल का, जैसे कि मैंने आपको शेड्यूल के हिसाब से सारी चीज़ें दी हैं, हमें शेड्यूल फॉलो करके चलना है और ये चैप्टर खत्म। अगले वाले तीन चैप्टर भी इस वीक के एंड तक काफी आगे हम लोग लेके चले जाएंगे और आपका Business Studies almost thirty marks prepare हो जाएगा। तो I hope आप लोग साथ साथ कर रहे होगे। कितना करा है मुझे कमेंट्स में बताना, और आज चीजों को आगे लेके चलते हैं। चलिए let's begin. तो गाइज हम लोगों ने लास्ट क्लास में दो बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पढ़े थे। एक का नाम था कैपिटल स्ट्रक्चर और दूसरे का नाम था फाइनेंशियल लेवरेज। तो क्या डिफरेंस होता है कैपिटल स्ट्रक्चर और फाइनेंशियल लेवरेज में? कैपिटल स्ट्रक्चर हमें यह बताता है कि आपकी टोटल कैपिटल में डेट कितना होना चाहिए और इक्विटी कितना होना चाहिए। वहीं पे अगर मैं फाइनेंशियल लेवरेज की बात करूं तो फाइनेंशियल लेवरेज में हमने क्या पढ़ा था? देखो फाइनेंशियल लेवरेज में हमने इस तरीके की कुछ सिचुएशंस बनाई थी जिसमें हमने ये पढ़ा था कि फाइनेंशियल लेवरेज एक वो कॉन्सेप्ट है जो आपको हेल्प करता है ये देखने में कि आपकी टोटल कैपिटल में डेट कितना हो, राइट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो हमें हेल्प करते हैं ये डिसाइड करने में कि मेरी कैपिटल स्ट्रक्चर में डेट कितना और इक्विटी कितना। फाइनेंशियल लेवरेज भी एक फैक्टर था जो हमें हेल्प करता था ये देखने में कि डेट कितना हो। वहीं पे बहुत सारे अदर फैक्टर्स भी हैं जो हमें हेल्प करेंगे ये सब देखने में कि कैपिटल स्ट्रक्चर में मैं किस तरीके से चीजें डिसाइड करूं। सबसे पहला फैक्टर आता है कैश फ्लो पोजीशन। अब देखो, ये आप पहले भी पढ़ के आ चुके हो फाइनेंसिंग डिसीजन में, तो बहुत सारे फैक्टर्स सेम है, बहुत सारे फैक्टर्स कॉमन है, तो ये टॉपिक आपके लिए आसान है। फाइनेंसिंग डिसीजन भी तो यही बोलता था कि मैं अपना जो कैपिटल फ्रेम करूं उसमें कितना डेट हो और कितना इक्विटी हो, कितना ऑनर्स फंड्स हो, कितना बोरोड फंड्स हो, वही सेम यहाँ पे फैक्टर्स हैं। तो कॉमन क्वेश्चन है, अगर आपने फाइनेंसिंग डिसीजन पढ़ा है तो ये आपने मैक्सिमम फैक्टर्स पढ़े हुए हैं, दो चार नए आएंगे वो रेडी कर लेना। तो देखो सबसे पहले आ रहा है cash flow position. Cash flow position क्या बोलता है बच्चे? कैश फ्लो पोजीशन बोलता है कि अगर आप डेट में जाते हो तो आपको रेगुलर इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, जिसके लिए आपको अच्छा कैश फ्लो चाहिए। अगर आपके पास अच्छा कैश फ्लो नहीं है तो please try to avoid debt, debt को अवॉइड करो, क्योंकि वो आपके लिए एक बहुत बड़ा फिक्स्ड पेमेंट ऑब्लिगेशन है और आपके लिए वो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो अगर कैश फ्लो अच्छा है तो ही डेट की तरफ देखें, अगर कैश फ्लो इतना अच्छा नहीं है तो डेट को थोड़ा सा अवॉइड करके चलें। ये हमारे पास कैश फ्लो में आ जाएगा। देखो लिखा हुआ है Sometimes company makes sufficient profit but it is not able to generate cash inflow. If a company fails to make fixed payment, insolvency जैसी सिचुएशन भी आ सकती है। इंसॉल्वेंसी का मतलब होता है कंपनी ही बिक जाना। The company must analyse properly the liquidity of the working capital before including debt in the capital structure. ठीक है, दूसरा फैक्टर आता है बेटा interest coverage ratio. Sir interest coverage ratio क्या होता है? देखो इंटरेस्ट कवरेज रेशो आपको ये बताती है कि भैया जो आपका फिक्स्ड इंटरेस्ट है उसके कंपैरेटिवली आप कितना पैसा बना रहे हो। देखो फॉर एग्जांपल ये समझो कि मेरा लेट सपोज एक लाख रुपए का इंटरेस्ट फिक्स्ड जाना है अगर मैं कर्जा लेता हूं और मेरा प्रॉफिट भी एक लाख ही है, तो भैया मैं और खर्चे कैसे निकालूंगा, मैं तो फंस जाऊंगा ना भाई। एक लाख मुझे फिक्स देना है और एक लाख ही मेरी अर्निंग्स है, तो फिर मेरे पास और खर्चे, ग्रोथ और बहुत सारे मल्टीपल फैक्टर्स के लिए तो सोचने के लिए भी पैसा नहीं है, राइट। वहीं पे अगर मुझे फिक्स्ड इंटरेस्ट एक लाख देना है, अर्निंग दो लाख है, तो एटलीस्ट अब अर्निंग डबल तो है, ये थोड़ा बेटर है। एक लाख इंटरेस्ट देना है, तीन लाख अर्निंग है, थ्री टाइम्स मेरी अर्निंग है, थोड़ा और बेटर है। एक लाख इंटरेस्ट देना है, पांच लाख की अर्निंग्स है, फाइव टाइम्स अर्निंग्स हो गई, मच बेटर है। तो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो का फॉर्मूला होता है profit earning before interest and tax. ये क्या है? Earning before interest and tax divided by interest. ऊपर प्रॉफिट रखना है, नीचे इंटरेस्ट रखना है। जितना ज्यादा होगा उतना अच्छा है हमारे लिए, उतना रिस्क फ्री है हम, है ना। तो देखो क्या लिखा हुआ है, it refers to the number of times companies earn before interest and taxes to cover the interest payment obligation. A high interest coverage ratio means companies can have more of borrowed funds. High है तो आपके पास रिस्क कम है ना यार, आप अच्छा प्रॉफिट बनाते हो तो आप ज्यादा डेट में जा सकते हो। करेक्ट है जी। नेक्स्ट आता है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। ये पूरा कॉन्सेप्ट फाइनेंशियल लिवरेज वाला पॉइंट है। इसमें क्या बोल रहा है कि अगर आपका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट ज्यादा है रेट ऑफ इंटरेस्ट से तो आप डेट में जाओ, अगर आपका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कम है रेट ऑफ इंटरेस्ट से तो फिर डेट आपके लिए इतना अच्छा ऑप्शन नहीं है। ये तो पूरा क्लास पूरा इसी पे बेस्ड था, ठीक है। नेक्स्ट क्या आता है, cost of debt. Sir what is cost of debt? Cost of debt होता है बच्चों बेसिकली कि आपको जो डेट मिल रहा है वो किस रेट ऑफ इंटरेस्ट से मिल रहा है। आप अलग-अलग तरीके की डेट सिक्योरिटीज का रेट ऑफ इंटरेस्ट कंपेयर कर लो कि बैंक लोन आपको किस रेट से मिल रहा है, अगर आप किसी फ्रेंड से बोरो करते हो तो वो किस रेट ऑफ इंटरेस्ट से आपको डेट देगा, अगर आप पब्लिक में डिबेंचर्स इशू करते हो तो वहां पे आपको किस रेट से इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। तो आप कॉस्ट ऑफ डेट को कंपेयर करो कि बेसिकली आपको जो कर्जा आपने लेना है किस रेट पे मिलेगा। अगर आपको वो अच्छे रेट पे मिल रहा है, कंपैरेटिवली लेसर रेट पे मिल रहा है, तो फिर आप डेट के लिए जाओ, otherwise try to go for equity. देखो क्या लिखा हुआ है, if a firm can arrange borrowed funds at a low rate of interest it will prefer more of debt. Tax rate क्या होता है बच्चों? देखो टैक्स रेट, अब देखो हम क्या पढ़ के आए थे लास्ट क्लास में, फाइनेंशियल लिवरेज में मैंने आपको सिखाया था कि जिस कंपनी में डेट ज्यादा होता है वो कंपनी टैक्स कम देती है, पढ़ा था ना हम लोगों ने, क्योंकि जो इंटरेस्ट होता है वो टैक्स डिडक्टेबल होता है। टैक्स डिडक्टेबल से क्या मतलब है? टैक्स डिडक्टेबल से मतलब है कि वो पी एंड एल के डेबिट में खर्चे के तरीके से लिखा जाता है। खर्चे के तरीके से अगर वो लिखा जाता है तो उस सिनेरियो में आपका जो प्रॉफिट है वो कम आता है, उसमें इनकम टैक्स भी कम देना पड़ता है। तो ये यहाँ पे ये बोल रहा है कि अगर इकोनॉमी में टैक्स का रेट हाई है, फिलहाल टैक्स रेट बहुत हाई चल रहा है, ऊपर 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 हाई रेट ऑफ टैक्सेस चल रहा है, तो हाई रेट ऑफ टैक्सेस के केसेस में डेट लो यार, क्योंकि डेट लेंगे तो इंटरेस्ट आएगा, प्रॉफिट कम होगा, टैक्स कम देना पड़ेगा। वेयर एज अगर टैक्स लो चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, टैक्स रेट नीचे ही है, तो फिर आप कंपेयर कर लो अदर फैक्टर्स, आपके लिए जो फेवरेबल हो, इक्विटी फेवरेबल है तो इक्विटी में चले जाओ, डेट फेवरेबल है तो डेट में चले जाओ। एक फैक्टर के बेसिस पे डिसाइड नहीं होता, देयर आर मल्टीपल फैक्टर्स, है ना। तो सब में देखो, फिर आपको जो सबसे ज्यादा फेवरेबल लगे वो। लेकिन अगर मैं सिर्फ टैक्स रेट की बात करूं, टैक्स रेट हाई है go for debt, tax rate कम है गो फॉर इक्विटी, या आप कंपेयर कर लो अदर फैक्टर्स, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों cost of equity. Cost of equity में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, sir what is cost of equity. तो देखो कॉस्ट ऑफ इक्विटी का मतलब है कि आप अपने शेयर होल्डर्स को, देखो अगर आप इक्विटी शेयर्स इशू करोगे तो आपके शेयर होल्डर्स आपसे कुछ ना कुछ अर्निंग पर शेयर एक्सपेक्ट करेंगे, आपके शेयर होल्डर्स आपसे कुछ ना कुछ ग्रोथ एक्सपेक्ट करेंगे, आपके शेयर होल्डर चाहेंगे कि आप उनको उनके पर शेयर जो उन्होंने पैसा लगाया है उस पर कुछ ना कुछ प्रॉफिट बना के दो, राइट। तो हमें ये मेक श्योर करना है कि हमारे शेयर होल्डर को ज्यादा से ज्यादा रिटर्न आ रहा हो। वही हमारा ऑब्जेक्टिव भी था फाइनेंशियल मैनेजमेंट का, to maximise the wealth of equity share holders, right. तो हमें ये देखना है कि मैं अपने शेयर होल्डर को एज अ कंपनी कितना अर्निंग पर शेयर ला के दे रहा हूं, उसको कॉस्ट ऑफ इक्विटी बोलते हैं। तो जब तक अर्निंग पर शेयर बढ़ रहा है with the inclusion of debt, तब तो आप डेट में चले जाओ। लेकिन अगर अर्निंग पर शेयर कम हो रहा है with the inclusion of debt, तो प्लीज आप रेफर करो ऑनर्स फंड सिक्योरिटीज, राइट। देखो क्या लिखा हुआ है, ऑनर्स और equity share holders expect a return on their investment, that is earning per share as far as debt is increasing EPS. जब तक डेट से ईपीएस बढ़ रहा है तो आप डेट को रखो कैपिटल स्ट्रक्चर में, अगर कम हो रहा है तो फिर आप डेट को मत रखो, ठीक है। नेक्स्ट आता है बच्चों फ्लोटेशन कॉस्ट। फ्लोटेशन कॉस्ट हम लोग क्या बोलते हैं कि हमारे पास कॉस्ट ऑफ इशू, आप जब कोई भी सिक्योरिटी इशू करते हो, शेयर इशू करते हो, डिबेंचर इशू करते हो, जब भी आप कोई भी सिक्योरिटी इशू करते हो तो उस पर कॉस्ट ऑफ इशू आता है, प्रोस्पेक्टस के खर्चे आते हैं, उसके बाद ब्रोकर का ब्रोकरेज आता है, उसके अलावा मल्टीपल सेबी के चार्जेस हैं, उसके अलावा कंपनीज एक्ट की बहुत सारी लीगल फॉर्मेलिटीज है, लीगल फीस बहुत सारी आती है, तो इशू के बहुत सारे खर्चे आते हैं।
इनको हम बोलते हैं फ्लोटेशन कॉस्ट। तो अगर फ्लोटेशन कॉस्ट बहुत हाई है शेयर्स में, डिबेंचर्स में, तो आप अदर सोर्सेज से भी फंड्स रेस कर सकते हो। जैसे आप बैंक लोन की तरफ देख सकते हो, आप कोई प्राइवेट फंडिंग एजेंसी से पैसा उठा सकते हो। तो आपको ये ध्यान रखना है कि अगर कॉस्ट ऑफ इशू बहुत ज़्यादा है तो आप अदर सोर्सेज भी एक बार अच्छे से चेक कर लो। अगर कॉस्ट ऑफ इशू बहुत ज़्यादा नहीं है, फ्लोटेशन कॉस्ट जनरल है, नॉर्मल है, उस सिनेरियो में आप शेयर या डिबेंचर में से जो भी आपको अदर फैक्टर्स फेवर करें उसकी तरफ जा सकते हो। क्लियर है जी? रिस्क कंसिडरेशन, रिस्क अब आप जानते हो क्या होता है हमारे पास। अगर आप रिस्क लेना चाहते हो, debt comes with risk obviously, है ना। अगर आप रिस्क लेने की क्षमता रखते हो, आपका रिस्क एपिटाइट अच्छा है, आपको रिस्क लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो, तो आप डेट में जा सकते हो। लेकिन अगर आप चाहते हो कि थोड़ा सा रिस्क फ्री रहो, कम रिस्क हो, तो फिर आप इक्विटी में जा सकते हो। क्या लिखा है? Financial risk refers to a position where a company is unable to meet its fixed financial charges. Company को थोड़ा सा रिस्क रहता है इंटरेस्ट का, प्रेफरेंस डिविडेंड का, क्रेडिटर्स की पेमेंट का। तो अगर आपका बिजनेस रिस्क लो है, फिलहाल आपके पास कोई ऐसा खास रिस्क नहीं है, आप रिस्क लेना चाहते हो, तो फिर उस सिनेरियो में आप इशू ऑफ डेट से काम कर सकते हो, कर्जा ले सकते हो। लेकिन अगर आपका रिस्क अभी हाई है तो प्लीज डिपेंड करो इक्विटी पे। फिलहाल ऑलरेडी आप हाई रिस्क में हो और कर्जा मत लो। नेक्स्ट आता है बच्चों फ्लेक्सिबिलिटी। अब फ्लेक्सिबिलिटी के बारे में मैं आपको थोड़ा सा समझा दूं। फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब ये होता है कि जैसे सपोज मेरे पास जो मेरी क्रेडिट एबिलिटी है वो एक करोड़ की है। सपोज क्रेडिट एबिलिटी का क्या मतलब होता है कि आप कितना क्रेडिट ले सकते हो। हर इंसान की अलग-अलग होती है डिपेंडिंग ऑन कि उसके कितनी इनकम है, उसकी कितनी एबिलिटी है, उसकी इनकम टैक्स रिटर्न्स कैसी हैं। हर कंपनी की, हर इंडिविजुअल की अपनी अलग-अलग क्रेडिट लिमिट होती है। वो आपका बैंक आपको बहुत अच्छे से बताता है कि भैया आपकी जो लोन लेने की क्षमता है वो इतनी है, इससे ज़्यादा आपको लोन नहीं मिलेगा। तो अगर मेरी सपोज क्रेडिट लिमिट एक करोड़ है और मैं 90 लाख का लोन ऑलरेडी लेके बैठा हूं, तो मैं बस 10 लाख का लोन और ले सकता हूं। एक करोड़ की लिमिट पे 90 लाख का लोन मैं ले चुका हूं, तो मैं और कितना ले सकता हूं? मैक्सिमम 10 लाख और ले सकता हूं, बस इतनी सी बात है, है ना। अब अगर मैं 10 लाख और ले लूंगा तो बस मेरी बिल्कुल ही फ्लेक्सिबिलिटी खत्म, आगे से मैं ले ही नहीं सकता। तो ये कॉन्सेप्ट ये बोलता है फ्लेक्सिबिलिटी कि आप ट्राई करो कि आपकी फ्लेक्सिबिलिटी खत्म ना हो, आपकी फ्लेक्सिबिलिटी बनी रहे, आपके पास हमेशा कुछ ना कुछ क्षमता जरूर रहे, क्योंकि कभी पता नहीं लगता यार सडनली आपको पैसे की कब जरूरत पड़ जाए, उस टाइम पे डेट ही काम आता है। और अगर आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी ही नहीं हुई, आप डेट ले ही नहीं पाए, फिर तुम क्या कर लोगे, कैसे खर्चा निकालोगे, दिक्कत रहेगी। तो क्या लिखा है देखो, एक्सेस ऑफ डेट, अगर आप बहुत ज्यादा डेट लेते हो तो आपके फर्म की कैपेसिटी कम हो जाती है टू बोरो फर्दर, आप फर्दर बोरो नहीं कर पाओगे। To maintain flexibility it must maintain some borrowing power, आपको हमेशा अपने पास कुछ ना कुछ बोरोइंग पावर रखनी है। कंट्रोल, अब कंट्रोल क्या है, ये वही वाली बात है ऊपर वाली कि अगर आप नए शेयर्स इशू करते हो, आप इक्विटी में जाते हो, तो पुराने शेयर होल्डर्स का कंट्रोल डाइल्यूट होता है, क्योंकि नए शेयर होल्डर्स आएंगे, उनको भी वोटिंग राइट्स मिलेंगी, वो भी डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, तो शायद पुराने शेयर होल्डर्स की थोड़ी सी राइट्स कम हो जाएं, शायद उनको लगे कि यार ये तो नुकसान हो रहा है, है ना। तो जब भी ऐसा हो, जब भी ऐसा कुछ हो कि आपको लगता है कि आप नहीं अपना कंट्रोल डाइल्यूट करना चाहते, आप चाहते हो कि आपका फुल कंट्रोल रहे, उस सिनेरियो में गो फॉर डेट। अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है कंट्रोल डाइल्यूट करने में तो equity is always open for you, right. Next क्या आता है बच्चों, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क। रेगुलेटरी फ्रेमवर्क ये बोलता है कि आप कभी भी शेयर्स इशू कर रहे हो, आप कभी भी डिबेंचर्स इशू कर रहे हो, तो please try to follow regulatory framework. आपको हमेशा रूल्स और रेगुलेशंस के अनुसार, आपको हमेशा सभी गाइडलाइंस के अनुसार ही इशू ऑफ सिक्योरिटीज करना पड़ेगा। अगर आपको लगता है कि रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, रूल्स, रेगुलेशंस हमारे लिए अच्छे हैं, हमें फेवर कर रहे हैं, हम सब कुछ फॉलो कर सकते हैं, तो आप अपने हिसाब से अदर फैक्टर्स कंसिडर करके डेट या इक्विटी जो भी आपको ज्यादा फेवरेबल हो आप उसमें जा सकते हो। क्या लिखा है देखो, the issue of shares and debentures has to be done according to the SEBI guidelines and for taking loans. Companies have to follow the regulations of the monetary policy. If SEBI guidelines are easy, company फिर इशू ऑफ सिक्योरिटीज कर सकती है। Whereas monetary policies are more flexible, then they may go for loans. आपको बड़े ध्यान से सारी की सारी, अ, फ्रेमवर्क देख के, रूल्स रेगुलेशंस देख के उस हिसाब से डेट या इक्विटी में जाना है। नेक्स्ट आता है बच्चों debt service coverage ratio, DSCR। ये एक स्टेप आगे है किससे, आईसीआर से। देखो इंटरेस्ट कवरेज रेशो आईसीआर, वो हमारी अर्निंग्स को कंपेयर करता था सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट के साथ कि भैया इंटरेस्ट कितना, उसके हिसाब से अर्निंग्स कितनी। लेकिन मुझे एक बात बताओ, अगर आप कर्जा लेते हो तो आपको सिर्फ इंटरेस्ट पे करना है या जो प्रिंसिपल जो कर्जा लिया है वो भी चुकाना है? दोनों चीजें कवर करनी है ना। सिर्फ इंटरेस्ट देख लेने से क्या होगा यार, इंटरेस्ट का तो पोर्शन कम होता है, ज्यादा पोर्शन तो प्रिंसिपल अमाउंट का होता है। तो आईसीआर तो एक इनकम्प्लीट रेशो रह गई। तो आईसीआर की जो इनकॉम्पिटेंसी थी उसको कवर करा डीएससीआर ने, डेट सर्विस कवरेज रेशो ने। डेट सर्विस कवरेज रेशो ये बोलता है कि भैया सिर्फ इंटरेस्ट देख लेने से कुछ नहीं होगा, आप अपना टोटल पेमेंट ऑब्लिगेशन कंपेयर करो अपने प्रॉफिट से कि आपका प्रॉफिट कितना है और आपका टोटल पेमेंट ऑब्लिगेशन कितना है। तो अगर आपका प्रॉफिट टोटल पेमेंट ऑब्लिगेशन से ज्यादा आ रहा है, 3 गुना, 4 गुना, 5 गुना, 10 गुना, तो ही आप डेट में जाओ, अदरवाइज आप डेट में ना जाओ। लिखना इसमें भी सेम है कि ये भी जितना हाई होगा उतना आप डेट में अच्छे से जा सकते हो, जितना लो होगा उतना आप डेट में मत जाओ। लेकिन वहां पे सिर्फ इंटरेस्ट से कंपेयर कर रहा था, यहां पे टोटल पेमेंट ऑब्लिगेशन से कंपेयर कर रहा है। ठीक है, देखो It is one step ahead of ICR. ICR covers the obligation to pay back interest, but DSCR takes care of return on investment as well as principal repayment. Return of interest, sorry, rate of interest आएगा बच्चों यहाँ पे, रिटर्न नहीं, रेट ऑफ इंटरेस्ट। ये डीएससीआर जो ध्यान रखता है वो किस किस चीज का ध्यान रखता है? रेट ऑफ इंटरेस्ट का, rate of interest as well as principal repayment. DSCR का फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला एक बार लर्न कर लेना please. Profit after tax, interest, non non cash expenses divided by preference dividend. देखो प्रेफरेंस डिविडेंड फिक्स्ड होता है, इंटरेस्ट फिक्स्ड होता है और रीपेमेंट ऑब्लिगेशन, ठीक है। डीएससीआर अगर हाई है तो कंपनी कर्जे में जा सकती है, डीएससीआर अगर लो है तो फिर कर्जे में नहीं जाना। ओके, नेक्स्ट आता है बच्चों स्टॉक मार्केट कंडीशंस, ये भी हम पढ़ के आ चुके हैं। स्टॉक मार्केट कंडीशंस क्या होता है? अगर स्टॉक मार्केट बूम पे है, मार्केट ऊपर है, अच्छे प्रॉफिट्स बन रहे हैं, तो उस टाइम पे इक्विटी, क्योंकि उस टाइम पे लोग रिस्क लेना पसंद करते हैं। मार्केट डाउन है, डिप्रेशन में है, लोगों के पास पैसा नहीं है, तो उस टाइम पे डेट, क्योंकि लोग सेफ जाना पसंद करते हैं, लोग रिस्क लेना पसंद नहीं करते। तो लिखा हुआ है if there is a boom period, business is flourishing, investors also take a risk, prefer to invest equity shares. ठीक हो गया। और अगर मार्केट गिरी हुई है, बियरिश फेस है, तो फिर debt. Capital structure of companies, capital structure of other companies, इस पॉइंट को भी एक बार देख लेना। Capital structure of other companies का मतलब ये होता है बच्चों कि आप समटाइम्स मार्केट स्टैंडर्ड्स के हिसाब से भी अपना कैपिटल स्ट्रक्चर डिफाइन करने की कोशिश करते हो। मार्केट स्टैंडर्ड्स का क्या मतलब होता है कि मार्केट में, इस इंडस्ट्री में एक जनरल कैपिटल स्ट्रक्चर क्या है। सपोज मैंने आपको बोला कि हम कम्युनिकेशन इंडस्ट्री में हैं और वहां पे बोला गया कि थ्री रेशो वन का कैपिटल स्ट्रक्चर बेस्ट है, कि डेट अपॉन इक्विटी, तीन का कर्जा तो एक रुपए का अपना इक्विटी लगाना है। तो जरूरी नहीं है कि आपको वो ही प्रेफर करेगा, जरूरी नहीं है कि आपको वही बेनिफिट देगा। तो ब्लाइंडली इंडस्ट्री नॉर्म्स फॉलो करने की जरूरत नहीं है। हाँ, आप अदर कंपनीज का कैपिटल स्ट्रक्चर देख के एक आइडिया ले सकते हो, फिर उस हिसाब से अपना कैपिटल स्ट्रक्चर खुद फ्रेम करना है। ठीक है, लिखा हुआ है देखो, some companies frame capital structure according to the industrial norms, but proper care must be taken as blindly following the norms may lead to financial risks. If firm cannot afford high risk, अगर हाई रिस्क अफोर्ड नहीं कर सकती, it should not raise more of debt. ठीक हो गया। तो ये सारे फैक्टर्स आते हैं बच्चों हमारे पास कैपिटल स्ट्रक्चर के। आई होप आपको सारे के सारे फैक्टर्स क्लियर हो गए होंगे, आपने सारे फैक्टर्स अच्छे से पढ़ लिए होंगे। इसके बाद बस हमारे पास एक टॉपिक बचा फिक्स कैपिटल, एक टॉपिक बचा वर्किंग कैपिटल, जो कि कल की क्लास में पढ़ेंगे, और हमारा चैप्टर हो जाएगा समाप्त। इतना अच्छे से तैयार कर लो। पीछे कोई भी टॉपिक नहीं समझ में आया तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो, मैं उसके क्वेश्चंस आपको अच्छे से एक्स्ट्रा करा दूंगा। Right, thank you so much guys for joining in. I hope you are enjoying business studies. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then see ya, take care, bye bye.